Friends, welcome to nursing academy. तो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं DAIBETES MELLITUS IN PREGNANCY के बारे में कि ये कैसे मदर्स को अफेक्ट करता है और fetus को अफेक्ट करता है, इसके क्या causes हैं, इसके क्या सिम्टम्स हैं और इसको हम लोग कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हम इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं DAIBETES MELLITUS IN PREGNANCY का, ठीक है। तो क्या है, it is a most common medical complication of pregnancy. It is a chronic metabolic disorder characterized by the hyperglycaemia resulting from the either relative deficiency of pancreatic insulin production and ineffective use of the insulin in the cellular level. तो डायबिटिक मेलाइटस आप लोग जानते होंगे, लेकिन ये प्रेगनेंसी में कैसे होता है उसके बारे में आपको बताने वाली हूँ, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो यह एक मेडिकल कॉम्प्लिकेशन है प्रेगनेंसी का, ठीक है। और इसमें क्या ये है, इसको मेटाबॉलिक डिसऑर्डर भी कहते हैं, जिसमें कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एंड फैट का मेटाबॉलिज्म आता है, जिसमें क्या हो जाता है, हाइपरग्लाइसीमिया हो जाता है, मतलब ग्लूकोज का लेवल नॉर्मल से हाई हो जाता है। तो ये जो है, ये ये किसके कारण होता है, मेनली ये deficiency of the pancreatic insulin production. आप लोग जानते हैं जो पेनक्रियास रहता है, पेनक्रियास में आइलैंड्स ऑफ लैंगरहैंस जो सेल्स होते हैं वो क्या करते हैं, इंसुलिन का प्रोडक्शन करते हैं। तो अगर उसकी डेफिशिएंसी हो जाती है तो ग्लूकोज का लेवल हाई हो जाता है, ठीक है। और ये दूसरा ये कारण है कि ineffective use of the insulin in the cellular level, आ, मतलब अगर इंसुलिन का प्रोडक्शन तो हो रहा है लेकिन अगर उसका यूज़ ना हो तो उसके कारण भी हाइपरग्लाइसीमिया हो सकता है। तो ये था हमारा इंट्रोडक्शन। देन हम देखते हैं incidence. तो incidence जो होता है ये one to four percent of the all pregnancy, मतलब जितने प्रेगनेंसी होते हैं उसमें वन टू फोर परसेंट जो होता है वो डायबिटिक मेलाइटस होता है, ठीक है, प्रेगनेंसी में। और जो नाइन्टी परसेंट जो होता है उसमें क्या होता है, जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस होता है। मतलब अगर हंड्रेड परसेंट देखें कि डायबिटीज़ मेलाइटस में, तो उसमें जो नाइन्टी परसेंट जो होगा वो जेस्टेशनल डायबिटिक मेलाइटस होगा, ठीक है। तो ये था हमारा incidence. देन हम देखेंगे इसका types, multiple sorry diabetes mellitus के कितने टाइप्स होते हैं। तो डायबिटीज़ मेलाइटस का नॉर्मली थ्री टाइप्स होता है, type first, type second and type third. तो टाइप फर्स्ट जो होता है वो उसको बोलते हैं इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ मेलाइटस, और जो इसमें क्या होता है इसको और बोलते हैं जुवेनाइल डायबिटीज़ मेलाइटस, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो पेनक्रियाटिक बीटा सेल्स हैं वो क्या करते हैं, इंसुलिन का प्रोडक्शन नहीं करते हैं, जिसके कारण डायबिटीज़ मेलाइटस हो जाता है। तो इसको नॉर्मली डाइट से और इंसुलिन से कंट्रोल कर सकते हैं। देन सेकेंड वाला है टाइप टू, जिसको बोलते हैं नॉन इंसुलिन डायबिटीज़ मेलाइटस, ठीक है। तो ये जो होता है मेनली एडल्ट में होता है। इसमें क्या होता है, जो पेनक्रियास का बीटा सेल्स हैं, जिसमें जो आइलैंड्स ऑफ लैंगरहैंस होते हैं वो इंसुलिन का सफिशिएंट अमाउंट में क्या करते हैं, प्रोडक्शन नहीं करते हैं, जिसके कारण ये हो जाता है, ठीक है। तो इसके लिए नॉर्मली डाइट कंट्रोल करते हैं Then third है टाइप थ्री, जिसको बोलते हैं जेस्टेशनल डायबिटिक मेलाइटस, जिसके बारे में आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो ये क्या होता है, ये ड्यूरिंग प्रेगनेंसी होता है। इसमें क्या होता है, in which the carbohydrate intolerance that develop during the pregnancy, ठीक है। इसमें कार्बोहाइड्रेट इंटॉलरेंस के कारण ये होता है प्रेगनेंसी के समय, ठीक है। तो इसको हम लोग डाइट से कंट्रोल कर सकते हैं और इंसुलिन थेरेपी से कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये था हमारा टाइप्स, और इसको दिया था national institute of the health classification of diabetic, ठीक है। तो इसमें हम लोग तीन टाइप देखे, टाइप फर्स्ट जिसको बोलते हैं insulin dependent diabetes mellitus, type second जिसको बोलते हैं non insulin dependent diabetes mellitus, then देखेंगे हम लोग देखें जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस, ये थर्ड टाइप्स था, ठीक है। Then हम लोग देखेंगे इसका अदर क्लासिफिकेशन। तो इसमें क्या है, types of diabetes mellitus in pregnancy, ठीक है। तो हम लोग नॉर्मल, हम लोग मेनली बात करने वाले किस किसके बारे में है, डायबिटीज़ मेलाइटस इन प्रेगनेंसी। तो उसके कितने टाइप्स हैं, तो इसके तीन टाइप्स हैं मेनली। तो पहला टाइप्स है प्री जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस, सेकेंड है gestational diabetes mellitus, then third है ओवर डायबिटीज़ मेलाइटस। तो जो फर्स्ट है प्री जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस, इसको फर्दर डिवाइड किया गया है दो टाइप्स में। तो टाइप्स फर्स्ट जो है इंसुलिन डिपेंडेंट डायबिटीज़ मेलाइटस है, और टाइप जो सेकेंड है वो है non insulin dependent diabetes mellitus, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे, सबसे पहले हम लोग कॉमन देख लेते हैं कि डायबिटीज़ मेलाइटस जो रहता है उसका प्रेगनेंसी में क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो इफेक्ट में सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि मैटरनल पे, तो मैटरनल पे जनरली है कि सबसे पहले हम ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या इफेक्ट पड़ता है, फिर ड्यूरिंग लेबर क्या इफेक्ट पड़ता है, then during puerperium क्या इफेक्ट पड़ता है, देन हम लोग उसके बाद देखेंगे कि फीटल में क्या इफेक्ट पड़ता है, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं मैटरनल में ड्यूरिंग प्रेगनेंसी डायबिटीज़ मेलाइटस का क्या इफेक्ट पड़ता है। तो सबसे पहले है एबॉर्शन। तो डायबिटीज़ मेलाइटस के कारण क्या एबॉर्शन हो सकता है, देन सेकेंड है प्रीटर्म लेबर हो सकता है, इन्फेक्शन हो सकता है, देन इंक्रीज इंसिडेंस तो प्री एक्लेम्पसिया, प्री एक्लेम्पसिया हो सकता है जिसमें कि हाइपरटेंशन आता है, ब्लड और प्रोटीन यूरिया एंड एडिमा होता है, ठीक है। देन पॉलीहाइड्रामनियोस हो सकता है, देन डायबिटीज़ रेटिनोपैथी हो सकते हैं, रेटिनोपैथी मतलब जो रेटिना को डैमेज करता है, ठीक है। एंड डायबिटिक्स नेफ्रोपैथी भी हो सकते हैं जिसमें कि किडनी को अफेक्ट करता है, देन कीटो एसिडोसिस हो सकता है। ये था ड्यूरिंग प्रेगनेंसी क्या क्या इफेक्ट पड़ता है। देन है ड्यूरिंग लेबर क्या क्या इफेक्ट पड़ता है। तो prolong of the labour due to the baby, big baby, क्योंकि डायबिटीज़ मेलाइटस के कंडीशन में क्या होता है, जो बेबी का साइज और वेट जो रहता है वो बढ़ जाता है, तो इसके कारण जो लेबर है वो प्रोलॉन्ग हो जाता है, ठीक है। देन डिस्टोसिया, तो शोल्डर डिस्टोसिया क्या होता है, जो बेबी का हेड निकलने के बाद जो उसका एंटेरियर या पोस्टीरियर शोल्डर रहता है वो क्या होता है, फंस जाता है सिम्फेसिस प्यूबिस में, तो निकलने में प्रॉब्लम होता है। तो इसके लिए अलग से डिलीवरी मेजर करना पड़ता है जिससे उसको निकाला जा सके, ठीक है। देन ये भी था हमारा इफ़ेक्ट। Then हम देखेंगे पेरिनियम इंजुरी, तो पेरिनियल इंजुरी भी हो सकता है मदर में। देन पोस्टपार्टम हेमरेज हो सकता है, देन ऑपरेटिव इंटरफेरेंस भी हो सकते हैं, मतलब जो डिलीवरी का जो प्रोसेस है उसमें भी इंटरफेरेंस हो सकता है, वो प्रोलॉन्ग हो सकता है, ठीक है। ये था ड्यूरिंग लेबर क्या क्या इफेक्ट पड़ता है। देन हम देखेंगे कि परप्यूरम के टाइप में क्या इफेक्ट पड़ता है। तो परप्यूरम सेप्सिस हो सकता है, क्योंकि जो डिलीवरी होने के बाद बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग रहता है तो इसके कारण इन्फेक्शन भी हो सकता है। लैक्टेशन फेलियर हो सकता है। लैक्टेशन फेलियर क्यों होता है? क्योंकि ये जो डायबिटीज़ मेलाइटस में जो ग्लूकोज का लेवल है वो क्या करता है, लैक्टे लैक्टोजेनेसिस को अफेक्ट करता है, जिसके कारण लैक्टेशन फेलियर भी हो सकता है, ठीक है। देन ये था हमारा effect on the mothers. Then हम देखेंगे ये कि फीटस पे क्या इफेक्ट पड़ता है। तो सबसे पहला पॉइंट है कि फीटल मैक्रोसोमिया। फीटल मैक्रोसोमिया मतलब क्या होता है कि फीटस का साइज़ बड़ा हो जाता है, ठीक है। डायबिटीज़ मेलाइटस में नॉर्मल जो बेबी का वेट रहता है वो तीन के जी से ज़्यादा रहता है, ठीक है। देन इसमें इंट्रायूट्राइन ग्रोथ रिटार्डेशन भी हो सकता है, प्रीटर्म बर्थ होता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस सिंड्रोम हो सकता है, देन हाइपोकैल्सीमिया, पॉलीसाइथेमिया, हाइपरबिलीरुबिनेमिया हो सकता है, हाँ हाइपोमैग्नीसीमिया हो सकता है। द सी एन एस में देखें, सेंट्रल नर्वस सिस्टम में एंड स्केलेटल सिस्टम में, तो इसमें क्या हो सकता है, न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट हो सकता है, एनेनसेफेली हो सकता है, माइक्रोसेफेली हो सकता है। देन कार्डियक में देखें तो कार्डियक में क्या V S D, V S D मतलब वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट या फिर ए एस डी मतलब आर्टेरियल सेप्टल डिफेक्ट हो सकता है। Then coarctation of the aorta हो सकता है, then aorta and transposition of the great artery and cardiomegaly, ये सब हो सकते हैं, ये कार्डियक के कॉम्प्लिकेशन, ठीक है। देन है रीनल सिस्टम में देखेंगे तो रीनल एजेनेसिस हो सकता है, हाइड्रोनेफ्रोसिस हो सकता है। देन हम देखेंगे गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में, तो इसमें क्या हो सकता है, डिओडेनल एट्रेसिया हो सकता है एंड एनोरेक्टल एट्रेसिया, ठीक है। हम स्टार्ट करते हैं इसका टाइप्स। तो आपको मैं बताई थी कि टाइप्स जो होता है डायबिटीज़ मेलाइटस इन प्रेगनेंसी वो तीन टाइप का होता है, pre gestational diabetes mellitus and gestation and overt diabetes mellitus, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं प्री जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस। तो जो प्री जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस जो होता है वो कब होता है, when diabetes mellitus womens in a pregnant known as the pre gestational diabetes mellitus. मतलब जो डायबिटिक वुमेन्स रहेगी वो प्रेगनेंट से पहले अगर उसको डायबिटिक है तो उसको बोलते हैं प्री जेस्टेशनल डायबिटिक मेलाइटस। तो ये दो टाइप से होता है, मैं आपको बताई थी, पहले insulin dependent diabetes mellitus and then non insulin dependent diabetes mellitus. तो इसका ये इंट्रो था। देन हम देखेंगे इंसिडेंस। तो इंसिडेंस जो होता है वो टेन परसेंट अगर डायबिटीज़ मेलाइटस हो रहा है वुमेन्स में तो उसमें zero point one to zero point five percent जो होता है वो प्री जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस होता है, ठीक है। देन हम देखेंगे इसका इन्वेस्टिगेशन। तो इन्वेस्टिगेशन में हम क्या कर सकते हैं, पहले maternal history collection, physical examination, blood pressure monitoring, laboratory test, routine prenatal blood test कर सकते हैं, liver function test, thyroid function test, urine test, culture, ये सब पूरा कर सकते हैं, ठीक है। एंड uh, फीटस में क्या कर सकते हैं, अल्ट्रासाउंड कर सकते हैं, fetal click kick sound kick count कर सकते हैं, फीटल हार्ट रेट कर, कर सकते हैं, ठीक है। ये था हमारा इन्वेस्टिगेशन। देन हम देखेंगे इसमें मैनेजमेंट क्या क्या करना है। तो मैनेजमेंट में सबसे पहले है एंटीपार्टम में, then intrapartum, then postpartum में। तो सबसे पहले हमारा एंटीपार्टम। तो एंटीपार्टम में सबसे पहले हम क्या करेंगे, पेशेंट का काउंसलिंग देंगे। काउंसलिंग देंगे कि आप हर मतलब हर मंथ में विजिट करने के लिए आइए और अपना चेक कराइए करके, ठीक है। ये काउंसलिंग हुआ। देन सेकंड है डाइट। तो डाइट में क्या करेंगे, सबसे पहले डाइट कितना देना है, twenty two hundred to twenty four hundred kilo calorie देना है, ठीक है। और इसको जो मील देंगे, मील में कितना देना है हमको, थ्री मील्स जो देते हैं नॉर्मली जो प्रेग्नेंट वुमेन्स लेती है डाइट में, थ्री टाइम्स थ्री टाइम्स जो फूड लेती है उसको डिवाइड करना है हम लोग को फाइव टू सेवन टाइम्स में, ठीक है। और ये जो कैलोरी कितना देना है हम लोग को normally thirty to forty calorie पर बॉडी वेट, मतलब उसके थर्टी टू फोर्टी कैलोरी देना है उसके बॉडी वेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। देन हम लोग को देना है जो कार्बोहाइड्रेट और फैट और प्रोटीन कैसे देना है। तो सबसे पहले है हमारा कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट हम लोग को फिफ्टी परसेंट देना है, जिसमें twenty to fifty gram per day आएगा। देन हम लोग को क्या देना है, प्रोटीन। तो प्रोटीन हम लोग को ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट देना है, जिसमें hundred to two hundred gram per day आएगा, ठीक है। देन फैट देना है, फैट को हम लोग को थर्टी परसेंट से लेस देना है और इसमें एटी ग्राम पर डे आएगा। देन विटामिन एंड मिनरल्स भी अल्टरनेट देते ही रहते हैं। देन ये था दूसरा पॉइंट। देन हम देखेंगे कि तीसरा, तो तीसरे में क्या है, मॉनिटर करेंगे ग्लूकोज लेवल। ग्लूकोज लेवल कब कब मॉनिटर करना है, before meal and after meal, meal के बाद दो घंटे बाद करना है और एट बेड टाइम तीन बार करना है, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे कि टारगेट ब्लड ग्लूकोज लेवल कितना होना चाहिए ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी. तो टाइम ऑफ मेजरमेंट इसमें है और target glucose M G per D L, ठीक है। तो फास्टिंग में आ, फास्टिंग में देखेंगे हम लोग, तो फास्टिंग में कब कब लेंगे, प्री मील लेंगे लंच और डिनर से पहले, एंड बेड टाइम लेंगे, ठीक है, दो टाइम लेंगे। तो फास्टिंग में हम लोग देखते हैं फास्टिंग में कितना होना चाहिए, sixty to ninety M G per D L. Then pre meal में कितना रहना चाहिए, sixty to one one nought five M G per D L. Then bed time में देखेंगे तो नब्बे से एक सौ बीस होना चाहिए, ठीक है। देन पोस्ट मील में देखेंगे तो फर्स्ट आवर में कितना होना चाहिए, सौ से एक सौ बीस होना चाहिए। देन सेकेंड आवर्स में नब्बे से एक सौ बीस होना चाहिए, ठीक है। ये था target blood glucose level during the pregnancy. Then हम लोग और इसमें एंटीपार्टम में और क्या, ये थर्ड पॉइंट था। देन फोर्थ पॉइंट क्या है हमारा कि इंसुलिन थेरेपी देना है। तो इंसुलिन थेरेपी में हम लोग बायोसिंथेटिक ह्यूमन इंसुलिन देते हैं। तो ये जो होता है ये इसमें हम लोग जो रेगुलर रहता है जिसको बोलते हैं रैपिड और इंटरमीडिएट एक्टिंग इंसुलिन को देना है, ठीक है। तो ये जो डोज रहता है इसमें वो डिपेंड करता है कि जेस्टेशनल वीक कितना है उस प्रेग्नेंट वुमेन्स का और उसका वेट कितना है, उसके अकॉर्डिंग हम उनको इंसुलिन देते हैं, ठीक है। देन हमारा है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में एक्सरसाइज ज़्यादा विगरस एक्सरसाइज करने के लिए नहीं बोलेंगे, लेकिन इनको ग्लूकोज टॉलरेंस के लिए एक्सरसाइज करना पड़ता है, तो ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है, ठीक है। तो ये था हमारा एंटीपार्टम में, जिसमें हमने देखे काउंसलिंग देना है, डाइट मैन डाइट मैनेजमेंट था, मॉनिटरिंग था, इंसुलिन थेरेपी था और एक्सरसाइज था। देन हम देखते हैं इंट्रापार्टम में। तो इंट्रापार्टम में सबसे पहले हम लोग को करना है मॉनिटर करना है ग्लूकोज लेवल को। तो ग्लूकोज लेवल को मॉनिटर करेंगे, उसके बाद हम लोग को क्या करना है, आ, आ, रिंगर लैक्टेट देते हैं। इसमें रिंगर लैक्टेट जो रहता है वो भी देते हैं और फाइव परसेंट डेक्सट्रोज भी दे सकते हैं। और इसमें और क्या देना रहता है, इसमें जो इंसुलिन देना है उसको two fifty to five hundred M L normal saline में या फिर रिंगर लैक्टेट में मिला के देना है इंसुलिन को, ठीक है। देन फीटल मॉनिटरिंग करते ही रहना है इसमें। और पोटोग्राफी, पोटोग्राफी में क्या होता है, पोटोग्राफी में जो प्रेगनेंसी लेबर का जो प्रोसेस रहता है फर्स्ट स्टेज में, सेकेंड स्टेज में, थर्ड स्टेज में कैसे वो प्रोग्रेस हो रहा है उसको इसमें दर्शाया जाता है, तो उसको भी चेक करते रहना है, ठीक है। देन इसके बाद हम देखेंगे पोस्टपार्टम में पीरियड्स में क्या करना है। तो पोस्टपार्टम पीरियड्स में सबसे पहले तो जो ब्लड ग्लूकोज लेवल मॉनिटर करते ही रहना है, ठीक है। और जो टाइप सेकेंड होता है वो इंसुलिन डिपेंडेंट नहीं रहता है, तो इसलिए क्या करना है, इसमें डाइट मैनेज, डाइट सबसे मोस्ट इम्पोर्टेंट है कि डाइट मैनेज करना है। इसमें एडवाइस करना है ब्रेस्ट फीडिंग को कंटिन्यू रखने के लिए। और इसमें और क्या देना है, प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल्स देना है, ठीक है। ये प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल्स जो होता है वो ज़्यादा सेफ होता है प्रेग्नेंट वुमेंस के लिए, क्योंकि जो कंबाइंड पिल्स देते हैं वो ज़्यादा हार्मफुल होता है ये डायबिटीज़ वाली मदर के लिए। तो ये जो कंबाइन वाले जो पिल्स रहते हैं वो क्या करते हैं, थ्रोम्बो थ्रोम्बो एम्बोलिज्म कॉज कर देते हैं, इसीलिए ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो इसमें हम लोग को प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल्स ही देना है, ठीक है। तो ये था हमारा पोस्टपार्टम में क्या क्या करना है। पोस्टपार्टम में मेनली तीन ही पॉइंट है कि ब्लड ग्लूकोज मॉनिटर करना है और उनको डाइट मेंटेन कराना है, और थर्ड ये था कि प्रोजेस्ट्रॉन प्रोजेस्ट्रॉन ओनली पिल्स देना है और ब्रेस्ट फीडिंग कराना है, ठीक है। तो ये था हमारा मैनेजमेंट कैसे करेंगे हम जेस्टेशनल डायबिटीज़ मेलाइटस में। देन हम सेकंड जो है gestational diabetes mellitus and overt diabetes mellitus, ये हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तो आज की वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you.